जय हिंद दोस्तों, एसएसबी के तरफ से आप सभी के लिए हेड कांस्टेबल पोस्ट पर नई भर्ती का ऑफिशियली नोटिफिकेशन आ चुका है। और आज की इस वीडियो में जानेंगे एसएसबी के तरफ से हेड कांस्टेबल के लिए 914 पोस्ट पर जो आपका भर्ती रिलीज किया गया है, इसकी कंप्लीट डिटेल्स के बारे में, यानी कि इस भर्ती के अंतर्गत एज लिमिट क्या है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, इसके अलावा कितने पोस्ट है और इसके अलावा दोस्तों हाइट कितना इसमें मांगा जाएगा, रनिंग कितना होगा, चेस्ट इसमें कितना होना चाहिए, यानी कि कंप्लीट जो डिटेल्स है हेड कांस्टेबल 914 पोस्ट के बारे में आज की इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पे आप सभी देख लीजिए इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन। तो ये रहा इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन जो कि एसएसबी की तरफ से आया है और अभी जो है आपका शॉर्ट नोटिस आया है, लेकिन कंप्लीट डिटेल्स इस वीडियो में आपको बताएंगे। इसका फुल नोटिफिकेशन आने वाले एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर देखेंगे जो आपका ये नोटिस है, government of India ministry of home affairs, आप सभी को पता है एसएसबी का जो भर्ती है गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है, सशस्त्र सीमा बल के तरफ से आपका ये भर्ती है। और वैकेंसी की बात करें तो इसकी फॉर्म जो है आपका ऑनलाइन मोड से अप्लाई होने वाला है, जिसमें यहाँ पे हेड कांस्टेबल इलेक्ट्रीशियन के लिए भर्ती है, इसके अलावा हेड कांस्टेबल मैकेनिक की भर्ती है, इसके अलावा हेड कांस्टेबल स्टीवर्ड के लिए वैकेंसी है, इसके अलावा हेड कांस्टेबल वेटरनरी के लिए और इसके अलावा देखेंगे हेड कांस्टेबल कम्युनिकेशन की यहाँ पे वैकेंसी है। तो काफ़ी सारे ट्रेड पर यहाँ पे वैकेंसी रिलीज किया गया है हेड कांस्टेबल के अंतर्गत। और जो आपका भर्ती है इसमें ऑल इंडिया के मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप सभी देखेंगे जो आपका ये भर्ती है इसकी डिटेल्स के बारे में। तो वैकेंसी के बारे में सबसे पहले आप सभी देख लीजिए। इसमें वैकेंसी की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे वैकेंसी का डिटेल्स दिया गया है। टोटल पोस्ट सबसे पहले आपको बता दें 914 आपका टोटल पोस्ट है। और इसमें वैकेंसी की बात करें तो हेड कांस्टेबल इलेक्ट्रीशियन के लिए यहाँ पे कैटेगरी वाइज भर्ती का डिटेल्स दिया गया है और टोटल आपका 15 वैकेंसी है। इसी तरह दोस्तों हेड कांस्टेबल मैकेनिक की बात करें जिसमें केवल मेल कैंडिडेट ही फॉर्म फिल कर सकते हैं, तो इसके अंतर्गत दो सौ छियानवे आपका पोस्ट है हेड कांस्टेबल मैकेनिक के लिए। इसके अलावा दोस्तों हेड कांस्टेबल स्टीवर्ड की बात करें तो इसमें दो आपका टोटल वैकेंसी है। इसके अलावा हेड कांस्टेबल वेटरनरी की बात करें तो तेईस आपका टोटल पोस्ट है। और वहीं हेड कांस्टेबल कम्युनिकेशन की बात करें तो इसमें आपका सबसे ज़्यादा पोस्ट जो है रखा गया है। आप सभी यहाँ पर देखेंगे पाँच सौ अठहत्तर जो है इसमें आपका टोटल पोस्ट है हेड कांस्टेबल कम्युनिकेशन के अंतर्गत। और ओवरऑल बात किया जाए तो 914 आपका पोस्ट रखा गया है। इसके बाद दोस्तों इसमें 10% वैकेंसी जो है रिजर्व्ड आपका रहेगा एक सर्विसमैन के लिए, इसके बारे में यहाँ पे दिया गया है जानकारी। और यहाँ पर देखेंगे vacancy reserve for ex serviceman. और यहाँ पे इसके अलावा दोस्तों इसकी फॉर्म जो है आपका ऑनलाइन मोड से एसएसबी का जो ऑफिशियली साइट है वहाँ पे जाके आपको अप्लाई करना होगा।
इसके अलावा यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आप सभी देख लीजिए। तो सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं पे स्केल के बारे में, यानी कि पेमेंट आपको इसमें कितना मिलेगा पर मंथ। तो इसमें पेमेंट जो है आपका लेवल फोर का मिलने वाला है, जो कि पच्चीस हज़ार पाँच सौ से शुरू होगा और इसके अलावा अलग से अलाउंसेज भी आपको दिए जाएंगे। तो पेमेंट आपका लगभग जो है पैंतीस हज़ार के आसपास आपका बन जाएगा आसानी से इसके अंतर्गत, हेड कांस्टेबल के अंतर्गत। और यहाँ पर देखेंगे इस भर्ती की एलिजिबिलिटी कंडीशन के बारे में। लेकिन सबसे पहले आप सभी को बता दें, एसएसबी कांस्टेबल ट्रेड्समैन के रिटेन एग्जाम की अगर आप सभी तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बेस्ट बुक होने वाला है चक्षु पब्लिकेशन का। यह एक प्रैक्टिस सेट है जिसमें आपको 20 प्रैक्टिस सेट देखने को मिल जाएंगे और जितने भी प्रैक्टिस सेट है सभी का सॉल्यूशन एंड आंसर इस बुक में आपको देखने को मिल जाएगा। तो अगर आप सभी एसएसबी कांस्टेबल ट्रेड्समैन के रिटेन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस बुक को आप सभी परचेज कर सकते हैं और अपनी तैयारी को और ज़्यादा मजबूत बना सकते हैं। इसके परचेज का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या नज़दीक के मार्केट से भी जाकर इस बुक को आप सभी ले सकते हैं। तो यहाँ पे एलिजिबिलिटी कंडीशन आप सभी देखेंगे। यहाँ पे जो हेड कांस्टेबल का भर्ती है इसमें आपका हेड कांस्टेबल इलेक्ट्रीशियन की बात करें तो यहाँ पे 18 से 25 बरस के बीच आपका एज लिमिट होना चाहिए। और आप सभी को पता होगा कि जो ओबीसी कैंडिडेट होते हैं उन्हें तीन बरस और एससी एसटी जो कैंडिडेट होते हैं उन्हें पाँच बरस का रिलैक्सेशन जो है अलग से आपको देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा हेड कांस्टेबल इलेक्ट्रीशियन की यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में टेंथ पास आपसे मांगा गया है मैट्रिकुलेशन और साथ ही साथ जो है दो साल का work experience in respective trade. तो जो आपका इलेक्ट्रीशियन ट्रेड है इसके अंतर्गत दो साल का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए और साथ ही साथ टेंथ पास है तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आपके पास दो साल का वर्क एक्सपीरियंस नहीं है तो यहाँ पर देखेंगे या में बोला गया है आपके पास जो है वन ईयर का certificate course from a recognised industrial training institute या vocational institute with at least one year experience in the respective trade. तो यहाँ पे ये भी बताया गया है कि अगर आप सभी के पास दो साल का एक्सपीरियंस नहीं है तो अगर आपके पास वन ईयर का जो है यहाँ पे इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट का जो है सर्टिफिकेट है और साथ ही साथ वन ईयर का एक्सपीरियंस है इन रिस्पेक्टिव ट्रेड यानी कि इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में, तो भी आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। या इसके अलावा दोस्तों एक और यहाँ पे दिया गया है, जैसे कि मान लीजिए अगर आपके पास ये भी नहीं है क्वालिफिकेशन तो आपके पास अगर टू ईयर का डिप्लोमा है from a recognised industrial training institute यानी कि आईटीआई से अगर आप सभी दो साल का डिप्लोमा किए हैं इन रिस्पेक्टिव ट्रेड या सिमिलर ट्रेड में, तो भी आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप सभी देखेंगे टेंथ पास तो होना ही चाहिए, साथ ही साथ यहाँ पे इनमें से कोई एक क्वालिफिकेशन अगर आपके पास है तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल होंगे। और साथ ही साथ इसका ट्रेड टेस्ट भी होगा, तो इसे मस्ट क्वालिफाई ट्रेड टेस्ट यहाँ पे दिया गया है, तो आपको ट्रेड टेस्ट भी क्वालिफाई करना होगा।
इसके अलावा दोस्तों हेड कांस्टेबल मैकेनिक की बात करें तो ओनली फिर मेल कैंडिडेट के लिए ये वैकेंसी है, इसमें फीमेल फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो इसमें एज लिमिट आपका मिनिमम इक्कीस और मैक्सिमम जो है सत्ताईस बरस आपका रखा गया है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे क्वालिफिकेशन आप सभी देख लीजिए, जो मैकेनिक की वैकेंसी है इसके अंतर्गत टेंथ पास होना चाहिए और साथ ही साथ यहाँ पे passed in the diploma in automobile या मोटर मैकेनिक इंजीनियरिंग या two years certificate course in automobile या motor mechanic engineering from a government recognised industrial training institute ITI या इक्विवेलेंट। तो यहाँ पे दोस्तों ये बताया गया है कि टेंथ पास तो होना ही चाहिए, साथ ही साथ अगर आपके डिप्लोमा है, अगर आपके पास ऑटोमोबाइल या मोटर मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, तो आप इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। मान लीजिए आपके पास डिप्लोमा नहीं है तो अगर आपके पास दो साल का सर्टिफिकेट कोर्स है ऑटोमोबाइल या मोटर मैकेनिक इंजीनियरिंग में आईटीआई के थ्रू, तो भी आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों ये भी बोला गया है कि इसमें जो है आपके पास वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए हेवी व्हीकल का। तो यहाँ पे क्वालिफिकेशन में आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस भी हेवी व्हीकल का मांगा गया है। और साथ ही साथ यहाँ पे बोला गया है डिजायरेबल में two year work experience in authorised garage या वर्कशॉप, तो ये आपके पास है तो इसका भी डिटेल्स दे सकते हैं फॉर्म अप्लाई करते समय, नहीं है तो इसका डिटेल्स आप ना दें, लेकिन जो क्वालिफिकेशन यहाँ पे दिया गया है ये आपके पास होना चाहिए, तभी जाकर आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर देखेंगे हेड कांस्टेबल एस टी वार्ड की, तो अठारह से पच्चीस आपका एज लिमिट है। और इसमें क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें भी टेंथ पास मांगा गया है और साथ ही साथ should have a diploma या certificate certificate in catering kitchen management from a reputed institute. तो दोस्तों इसमें भी आपसे डिप्लोमा जो है मांग लिया गया है, should have a diploma या certificate in catering kitchen management, इस फील्ड में अगर आपके पास सर्टिफिकेट है तभी जाकर आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा साथ ही साथ वन ईयर का एक्सपीरियंस भी इस फील्ड में आपसे मांगा गया है। इसके बाद दोस्तों हेड कांस्टेबल वेटरनरी की बात करें तो 18 से 25 आपका एज लिमिट है और इसमें 10 प्लस टू पास आउट होना चाहिए और 10 प्लस टू में आपका जो है बायोलॉजी सब्जेक्ट होना आवश्यक है। एंड यहाँ पर देखेंगे possess two year diploma course in veterinary and livestock development या वेटनरी स्टॉक असिस्टेंट कोर्स या animal husbandry course from a institute recognised by the central government या स्टेट गवर्नमेंट। तो दोस्तों इसमें भी दो साल का डिप्लोमा का कोर्स जो है आपसे मांगा गया है वेटनरी या लाइव स्टॉक डेवलपमेंट में या इसके अलावा veterinary stock assistant course field में। तो इसमें भी आपके पास जो है आपके पास जो है डिप्लोमा होना चाहिए इस फील्ड से रिलेटेड, तभी जाकर आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। सिंपली ट्वेल्थ पास होने से फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाएंगे। इसके अलावा दोस्तों जो सबसे ज़्यादा वैकेंसी है हेड कांस्टेबल कम्युनिकेशन का, तो इसमें देख लीजिए, इसमें जो क्वालिफिकेशन है क्या है, अठारह से पच्चीस तो एज लिमिट है। और इसमें इंटरमीडिएट पास आपका होना चाहिए साइंस सब्जेक्ट के साथ, और इंटरमीडिएट में फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स, यानी कि इंटरमीडिएट में पीसीएम सब्जेक्ट आपके पास होना चाहिए, फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथ। और साथ ही साथ यहाँ पर देखेंगे दोस्तों, यहाँ पे आप सभी को बता दें, अगर आप सभी इंटरमीडिएट जो है ट्वेल्थ पास है पीसीएम सब्जेक्ट के साथ तो आप इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो इसमें जो है मैक्सिमम कैंडिडेट जो होंगे, काफ़ी सारे कैंडिडेट जो है फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथ के साथ जो है ट्वेल्थ किए रहते हैं, तो वैसे कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। मान लीजिए अगर आपके पास जो है ट्वेल्थ जो है पीसीएम के साथ नहीं है, तो यहाँ में आप सभी देखेंगे एक और क्वालिफिकेशन दिया गया है, should have a three year diploma in electronic या कम्युनिकेशन या कंप्यूटर साइंस या informational technology from a recognised institute. तो अगर आपसे भी पीसीएम जो है ट्वेल्थ में नहीं किए हैं, तो अगर आपके पास एक और क्वालिफिकेशन यहाँ पे दिया गया है, जैसे देखेंगे थ्री ईयर का डिप्लोमा जो है, अगर आप सभी इलेक्ट्रॉनिक या कम्युनिकेशन या कंप्यूटर साइंस या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में किए हैं तो भी आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे दो क्वालिफिकेशन है, दोनों में से कोई एक आपके पास है तो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और कम्युनिकेशन के अंतर्गत वैकेंसी सबसे ज़्यादा है, 500 प्लस इसमें वैकेंसी है। तो अगर आप ट्वेल्थ पास है पीसीएम से तो भी फॉर्म फिल कर सकते हैं, या आप सभी थ्री ईयर का डिप्लोमा किए हैं इलेक्ट्रॉनिक या कम्युनिकेशन या कंप्यूटर साइंस या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में तो भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो आई होप इसमें जो है काफ़ी सारे स्टूडेंट फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे, क्योंकि पीसीएम सब्जेक्ट जो है काफ़ी सारे स्टूडेंट ट्वेल्थ जो है पीसीएम सब्जेक्ट से किए रहते हैं। तो ये आपके लिए बेस्ट वैकेंसी है अगर आप सभी ट्वेल्थ पास है साइंस के साथ तो। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप सभी देखेंगे जो ये भर्ती है इसके लास्ट डेट के बारे में बताया गया है। तो इसकी फॉर्म जो है अभी आपका शुरू नहीं हुआ है। इसके एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर यानी कि रोजगार समाचार पत्र में इसका फुल नोटिफिकेशन जो है आपका आने वाला है। तो उसके नोटिफिकेशन जब आपका एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर यानी कि रोजगार समाचार पत्र में जब आ जाएगा, उसके अगले तीस दिन तक आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो जब भी आपका एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में फुल नोटिफिकेशन आएगा, इस चैनल पर आपको वीडियो देखने को मिल जाएगा। तो चैनल को भी आप सभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि जब आपका फुल नोटिफिकेशन आएगा और फॉर्म अप्लाई शुरू होगा तो उस समय जो है फॉर्म कैसे फिल करना है इसके ऊपर वीडियो आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों इसमें एग्जामिनेशन फी हंड्रेड रुपया है, unreserved E W S and O B C के लिए, S C S T ex serviceman and female के लिए एक भी रुपया इसमें नहीं लगेगा। इसके अलावा दोस्तों इसकी फॉर्म जो है ऑनलाइन मोड से एसएसबी के ऑफिशियली साइट पर जाकर आप सभी अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे बात करते हैं कि इसमें हाइट क्या रहेगा। तो हाइट को लेकर काफ़ी सारे स्टूडेंट को डाउट है। तो हाइट आपका इसमें एक सेंटीमीटर रहने वाला है। और इसके अलावा दोस्तों आपका जो फीमेल कैंडिडेट है उनका 155 सेंटीमीटर रहेगा। और इसके अलावा बाकी जो नॉर्थ ईस्ट के कैंडिडेट होते हैं या एसटी कैंडिडेट होते हैं उनको हाइट में जो है ढाई सेंटीमीटर का रिलैक्सेशन आपको देखने को मिल जाएगा अलग से, यानी कि ढाई सेंटीमीटर का छूट आपको देखने को मिल जाएगा। तो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर जनरली आपका रहेगा। और जो आपका नॉर्थ ईस्ट या शेड्यूल ट्राइब्स के जो कैंडिडेट होते हैं उनको जो है ढाई सेंटीमीटर का छूट अलग से आपको देखने को मिलेगा। तो हाइट ये आपका रहने वाला है। और यहाँ पे बात करें इसमें जो आपका पीईटी होगा रनिंग के बारे में, तो देखिए दोस्तों रनिंग के बारे में जब फुल नोटिफिकेशन आएगा उस समय आपको बता देंगे कि रनिंग जो है इसमें कितना होने वाला है, क्योंकि अभी इसके बारे में कन्फर्म पता नहीं है कि रनिंग जो है कितने किलोमीटर होगा, लेकिन हाइट आपका एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर इसमें रहने वाला है। तो अगर आपका हाइट इतना है तो आप आसानी से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों I hope आप सभी समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।